Hello everyone, welcome back to Indian simple kitchen. Indian simple kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको उड़द दाल के वड़े बनाना सिखाऊंगी, जिसे मैंने काफ़ी आसान तरीके से तैयार कर लिया है गाइस। इसे आप कभी भी किसी भी टाइम बनाकर एंजॉय कर सकते हैं, स्पेशली इवनिंग स्नैक के लिए बहुत ही परफेक्ट है। और इसे आप सांभर या चटनी के साथ परोसें, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है ये रेसिपी। तो इतने टेस्टी और रुई से भी ज़्यादा सॉफ्ट वड़े किस तरीके से बनाए जाते हैं, चलिए जानते हैं। चलते हैं अपने किचन की तरफ गाते गुनगुनाते हुए और जानते हैं इस प्यारी सी रेसिपी का राज। दर्द की धूप हो या गम का सवेरा हो, सब गवारा है मुझे साथ बस तेरा हो। तो बिल्कुल मस्ती और एंजॉय के साथ मैं आ गई हूँ किचन में। स्टार्ट करते हैं गाइस बना लेना। तो मैंने यहाँ पे उड़द की दाल ले ली है जिसे रात में भिगो दिया था। मैंने यहाँ पे 200 ग्राम उड़द की दाल ले ली है और मैंने यहाँ पे ले लिया है मीडियम साइज़ के 2 प्याज जिसे बिल्कुल बारीक काट लिया है। 3 से 4 हरी मिर्च ले ली है जिसे बिल्कुल छोटा छोटा काट लिया है। और ले लिया है अदरक, अदरक को बिल्कुल छोटा छोटा काट लेना है गाइस। और ले लेना है हरा धनिया। तो मैंने यहाँ पे हरा धनिया ले लिया है जिसे बिल्कुल छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है, इससे ज़्यादा भी छोटा नहीं करना है आपको। तो चलिए सबसे पहले दाल को ब्लेंड कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे दाल को डाल दिया है, इसमें हमें इसके डूबने तक पानी डाल देना है। तो मैंने इसे ब्लेंड कर लिया। ये देखिए बिल्कुल गाढ़ा पीसना है आपको, इसका ध्यान रखें, बिल्कुल भी बहुत ज़्यादा पतला ना करें, नहीं तो आपके जो वड़े हैं वो बिल्कुल अच्छे नहीं बनेंगे। तो बिल्कुल पानी बिल्कुल हिसाब से डालें। अगर आपने 200 ग्राम दाल लिया है तो उसमें आपको पानी बिल्कुल आधा ग्लास से भी कम डालना है गाइस, इसका ध्यान रखें। ये देखिए, क्योंकि दाल को जब हम भिगोते तो उसमें ऑलरेडी पानी होता है, इसलिए ज़्यादा पानी ना डालें। तो चलिए इसे निकाल लेते हैं। ये देखिए इसकी कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं। तो चलिए प्याज, धनिया पत्ता, हरी मिर्च और अदरक को आपस में पहले इस तरीके से मिला लें ताकि ये अच्छे तरीके से एक दूसरे के साथ में मिक्स हो जाए। उसके बाद हमें इसे दाल में डाल देना है। तो मैंने इसे दाल में डाल दिया है। अब इसमें स्वाद के अनुसार नमक डाल देना है। तो मैंने इसमें नमक डाल दिया है स्वाद के अनुसार, इससे ज़्यादा आपको इसमें कुछ भी नहीं डालना है। बहुत ही अच्छे तरीके से इसे फेंट लेना है आपको बस, ताकि जो आपके वड़े हैं वो बहुत ही अच्छे और बिल्कुल रुई की तरह सॉफ्ट बने। तो जल्दी जल्दी इसे इस तरीके से फेंट ले। तो कढ़ाई में तेल मैंने गर्म कर लिया है। तो चलिए वड़ों को डाल देते हैं। तो बिल्कुल हाथ में पानी लगा लें और पानी लगाने के बाद में इस तरीके से हाथों से प्रेस करते हुए पहले छोटे छोटे वड़े मैं आपको बनाकर दिखाऊंगी। आप चाहें तो इसे बड़े भी बना सकते हैं।
तो मैंने वड़ों को इस तरीके से डाल दिया है। आप चाहें तो इसमें बीच में होल्स भी कर सकते हैं, जिस तरीके से सांभर वड़े बनाए जाते हैं, बट मैंने इसे इस तरीके से नहीं बनाया है। तो बिल्कुल इसे एक तरफ से सिकने के बाद हमें इस तरीके से पलट देना है गाइस। हमें इसे गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छे तरीके से फ्राई कर लेना है। तो आप देख सकते हैं ये अच्छे तरीके से फ्राई हो चुका है गाइस। तो चलिए इसे हम निकाल लेते हैं। तो वड़ों को मैंने निकाल दिया है। अब मैं थोड़े बड़े साइज़ के वड़े बनाकर दिखाऊंगी। तो बिल्कुल सेम प्रोसेस के साथ मैंने इसे भी डाल दिया है। इसे भी हमें गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छे तरीके से फ्राई कर लेना है। कढ़ाई अगर आपकी बड़ी है तो इससे ज़्यादा भी डाल सकते हैं आप। तो ये देखिए बहुत ही अच्छे तरीके से गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं हमारे बड़े, काफ़ी फ्लफी बने हैं, आप देख सकते हैं गाइस। तो मैं अब आपको दिखाती हूँ कि आपको किस तरीके से वड़ों को कढ़ाई में डालना है। हाथ में इस तरीके से पानी लगा लें और इस तरीके से प्रेस करते हुए इसे ऑयल में डाल दें, ताकि आपके हाथ में जो वड़े हैं वो ना चिपके। तो बस इसी तरीके से आपको सारे वड़ों को ऑयल में डालते जाना है। हाथ में पानी लगाते जाएं, उसके बाद इसे ऑयल में डालते जाएं। तो ये देखिए ये भी फ्राई हो चुका है, काफ़ी अच्छे तरीके से ये फ्राई हुआ है, इसका कलर बहुत ही अच्छा है। तो मैंने इसे निकाल लिया है गाइस। मैं आपको इसे तोड़ कर दिखाती हूँ कि ये अंदर से भी काफ़ी अच्छा है, अच्छे तरीके से पक चुका है, बिल्कुल भी कच्चा नहीं है अंदर से, बिल्कुल रुई की तरह सॉफ्ट है ये अंदर से गाइस। तो है ना बहुत ही आसान सी रेसिपी, जब भी आपको मन करे इसे आप खा सकते हैं। तो मैंने इसे धनिया पत्ता और टमाटर की चटनी के साथ में परोसा है, जिसकी रेसिपी मैंने पिछले वीडियो में शेयर की है, तो आप उसे चेक कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं गाइस कि हमारे जो वड़े हैं वो कितने अच्छे और कितने टेस्टी, काफ़ी आसान तरीके से तैयार हो चुके हैं। तो ज़रूर इसे एंजॉय करें शाम में बना करके। तो ज़रूर खाएं, ज़रूर बनाएं, ज़रूर एंजॉय करें और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं कि आपने इसे किस तरीके से बनाया है। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन प्रेस ज़रूर करें, जिससे आपको मेरे हर लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन बहुत ईजिली मिल जाएगी। तो मिलती हूँ आपके साथ में ऐसी ही आसान सी और बिल्कुल घरेलू सी रेसिपी को लेकर के। Till then bye bye guys.